Welcome, good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. इस वीडियो में हम देखेंगे कि jharkhand का नया लोगो क्या है और इसमें विस्तृत जानकारी लेंगे। तो आप देख रहे हैं jharkhand का नया लोगो 14 अगस्त 2020 को रांची के आर्यभट्ट सभागार में jharkhand राज्य के नए राज्य चिन्ह का अनावरण किया गया है। आप देख रहे हैं आपके पास 14 अगस्त 2020 को रांची के आर्यभट्ट सभागार में jharkhand राज्य के नए राज्य चिन्ह का अनावरण किया गया था और यह 15 अगस्त 2020 से प्रभावी हो गया था। इस नए प्रतीक राज्य चिन्ह के बारे में यह राज्य की छवि को दर्शाता है। अब यहाँ से अगर हम देखें कि jharkhand के नए लोगों में कुछ इस प्रकार बदलाव किए हैं, तो क्या बदलाव किए हैं इसके बारे में हमें जानकारी लेनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि jharkhand का लोगो आपके सामने में दिखाई दे रहा है। तो इस लोगो में आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए ये आपका हाथी दिखाई दे रहा है, ये आपका पलाश का फूल दिखाई दे रहा है और ये आप देख रहे हैं यहाँ पर नर्तकी करने वाले हैं। तो नर्तकी करने वाले की संख्या कितनी है, पलाश की फूल की संख्या कितनी है, एलिफेंट यहाँ पर है तो इसकी संख्या कितनी है, तो इसके बारे में सभी चीज़ों की जानकारी हम बारी बारी से लेंगे। चलिए आगे बने रहिए और अच्छी तरह से सीखें। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं jharkhand का नया राज्य चिन्ह आपके सामने में दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि jharkhand के नए प्रतीक राज्य चिन्ह लोगों की जानकारी हम ले रहे हैं, सीख रहे हैं और क्वेश्चन इसमें बनाएंगे कि आखिर क्वेश्चन कैसे इसमें बनाया जाता है। तो यहाँ एक नंबर में आप देख रहे हैं कि नया प्रतीक चिन्ह का विन्यास चक्राकार है, वृत्ताकार है। आपसे पूछा जाएगा jharkhand के नए लोगों का आकार कैसा है, तो आपको लिखना है कि वृत्ताकार है, चक्राकार है, जो राज्य के प्रगति का प्रतीक है। आपसे पूछा जाएगा कि jharkhand के लोगों का क्या प्रतीक है, ये प्रगति का प्रतीक है। अगर दो नंबर पर हम चर्चा करें तो प्रतीक चिन्ह में वृत्ताकार में हरा रंग का प्रयोग किया गया है और हरा रंग क्या होता है, ये हरी भरी jharkhand की धरती एवं वन संपदा को प्रतिबिंबित करता है। तीन नंबर की पॉइंट की बात अगर हम करें तो यहाँ पर देख रहे हैं कि सबसे ऊपर वृत्ताखंड के बीच में हिंदी में jharkhand सरकार लिखा हुआ है तथा अंग्रेजी में गवर्नमेंट ऑफ jharkhand भी लिखा हुआ है। और फोर्थ स्टेक की बात अगर हम करें तो फोर्थ स्टेक में साफ लिखा हुआ है कि दूसरे वृत्ताकार खंड के बीच में 24 हाथी को दर्शाया गया है। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जाएगा कि jharkhand के लोगों में हाथी की संख्या कितनी है, तो आपको बताना है 24 है। तो हरा हाथी किसका प्रतीक है, तो हाथी राज्य के ऐश्वर्य का प्रतीक है, जो कि jharkhand राज्य के राजकीय पशु के रूप में ये उभरा हुआ है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि jharkhand के राजकीय पशु कौन से हैं, तो आप बताएंगे कि आपका हाथी है।
फाइव स्टेप की बात की अगर करें तो तीसरे वृत्ताखंड में चौबीस पलाश के फूल हैं। लोगों में आप पलाश के फूल को देखें, लेकिन गिनती नहीं की कितनी है, लेकिन इसमें चौबीस पलाश के फूल को दर्शाया गया है और पलाश के फूल राज्य के राज्य की पुष्प के रूप में अपमान उसे लिया गया है और माना गया है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि jharkhand राज्य की राज्य की पशु कौन से हैं, कौन सा फूल है, तो आपको याद रखनी चाहिए पलाश के फूल हैं। चलिए आगे देखते हैं। और ये कहता पलाश के फूल ये किसका प्रतीक है? ये प्राकृतिक सौंदर्य की परिचायक है। सिक्स पॉइंट की अगर बात करें तो चौथे वृत्ताकार खंड के बीच में सौर चित्रकारी के अड़तालीस नर्तकों को दिखाया गया है। आप उसमें अगर देखेंगे तो नर्तकी करने वाले अड़तालीस नर्तक उसमें डांस कर रहे हैं, नाच कर रहे हैं। सौर और चित्रकारी जनजाति की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत की प्रतिबिंब को ये दर्शाते हैं। और सेवन नंबर में देखें तो अंतिम चक्र में साठ सफ़ेद वृत्त को प्रयोग किया गया है। और आठ नंबर की चर्चा करें तो राज्य चिन्ह के केंद्रीय भाग में राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ को भी दर्शाया गया है। अशोक स्तंभ भारत के उत्तम सहकारी संघवाद और इसमें jharkhand सरकार की सहभागिता एवं अद्वितीय भूमिका को दर्शाता है। अगर नौ नंबर की चर्चा करें तो और यह jharkhand का नया लोगो बनकर तैयार हो जाता है। ये देख रहे हैं आप jharkhand का पुराना लोगो का प्रतीक चिन्ह आपके पास दिखाई दे रहा है, ओल्ड logo of jharkhand. तो इसमें अगर हम देखें तो इसमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है, तो यह चार जे दिखाई दे रहा है और बीच में एक चक्र दिखाई दे रहा है। इसके बारे में भी हम जानेंगे कि आखिर इसमें क्या-क्या क्वेश्चन बन सकता है। तो ज्ञात हो कि सबसे पहले भी कई बार कई लोगों ने बदलने की बात सामने आती रही, पर अब तक ये किसी को बदल कर रखा नहीं गया है। लेकिन इसमें हम देखते हैं कि अब तक सबसे पहला और पुराना चिन्ह ही चलता आ रहा है, जिसमें चार जे अक्षरों के बीच में अशोक चक्र बना हुआ है। और इसका डिजाइन किसने किया है, तो पुराने jharkhand के लोगों को डिजाइनर अमिताभ पांडे के द्वारा किया गया है। इसे आपको याद रखनी चाहिए, ये परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। जिन्होंने क्या किया है, अहमदाबाद से अपनी डिग्री को हासिल की है। इस प्रतीक चिन्ह को दो हज़ार से jharkhand सरकार अपने सरकारी लोगो मानती रही, जो कि अब ये बदल गया है। उम्मीद है आज का नोटिफिकेशन, आज का ये क्लास आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर इसी तरह से और आपको जानकारी चाहिए तो हमारे AtoZ study point channel को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी दोस्तों, सभी विद्यार्थियों को इसकी जानकारी हो सके, क्योंकि हम लोग jharkhand राज्य में रहते हैं। अगर jharkhand के बारे में हमें अच्छी जानकारी नहीं हो तो ये कैसी बात है। इसलिए आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और दोस्तों को जोड़ते चलें ताकि वो भी अच्छी तरह से जानकारी मिले। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। मेरे वीडियो को आप अंत तक देखें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video.